क्रिकेट की इंसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हिंदुस्तान न्यूज 24 और सब्से पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकान जरूर दबाएं आईपील 2019 में आज दिल्ली कैपिटल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच फिरोज सा कोटला मैदान पर सुलाहवा मैच खेला जाएगा दोनों ही टीमोंने अब तक दो-दो मुकाबले जीते हैं दिल्ली कैपिटल्स की टीम अपना पिछला मुकाबला किंग्स 11 पंजाब के खिलाब हार गई थी जबकि सनराइजर्स हैदराबाद अपने पिछले मुकाबले में रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर को हरा कर सांदार जीत दर्च किया था बात करें Sunrisers हैदराबाद की बल्ले बाजी की, तो पिछले मैच में जॉन्ही बेयरष्टो और डेविड वार्नर दोनों ही बल्ले बाजों ने बहतरीन सतक लगाय था ऐसे में खास तोर पर दिल्ली कैपिटल्स की गेदवाजों को इन दोनों बल्लेवाजों से सावधान रहना होगा इसके अलावा आलराउंडर विजय संकर और युशुप पठान भी अच्छी लए में हैं जो सन्राइजर्स हैदराबाद की जीत में अहम भोमिका निभा सकते हैं बात करें दिल्ली कैपिटल्स की बल्लेबाजी की तो बेहतरीन फार में चल रहे सलामी बल्लेबाज पिर्थविशा और सिखर धवन दिल्ली कैपिटल्स को तेज तर्रार शुरुवात दिला सकते हैं इसके अलावा अगर कोई बल्लेबाज दिल्ली कैपिटल्स को अकेले दम पर जीत दिला सकता है तो वो हैं रिशबपन्थ जी हाँ सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाप पिछले साल 128 रन की तुफानी पारी खेलने वाले रिशबपन्थ इस बार भी बड़ी पारी खेल सकते ह रिशबपन्थ ऐसे बल्लेबाज हैं जो चल गए तो अकेले ही डेविड वार्नर और जोनी बेहस्टो जैसे बल्लेबाजों पर भारी पर सकते हैं वहीं कप्तान स्रेयस अईयर अभी तक अपनी प्रतिभा के अनुरोप प्रदर्शन करने में नाकाम रहे हैं ऐसे में कयास लगाय जा रहे हैं कि स्रेयस अईयर भी आज बड़ी पारी खेल सकते हैं